नमस्कार, मेरा नाम है राधिका मिश्रा और आप सभी का Prodh Shiksha Abhiyan के आ, किस अगले भाग में बहुत बहुत स्वागत है। मुझे उम्मीद है कि आप में से कई लोग मेरी बहुत सहायता कर रहे हैं और मैं इसके लिए बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इस वीडियो तक उन वीडियो को उन तक पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं जिनको इनकी ज़रूरत है। तो आइए अपना लेक्चर शुरू करते हैं। सो, अब तक हम हिंदी वर्णमाला के कौन कौन से अक्षर सीख चुके हैं? दैट अ से अनार, आ से आम, छोटी ई से इमली, बड़ी ई से ईख, छोटा ऊ से उल्लू और बड़ा ऊ से ऊन। बहुत अच्छे, मुझे उम्मीद है आप सब लोग यहाँ तक सीख चुके हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में हम क्या क्या सीख चुके हैं? ए फॉर एप्पल, एप्पल माने सेब। बी फॉर बॉल, बॉल माने गेंद। सी फॉर कैट, कैट माने बिल्ली। डी फॉर डॉग, डॉग माने कुत्ता। ई फॉर एलिफेंट, एलिफेंट माने हाथी। एफ फॉर फिश और फिश माने फिश मीन्स मछली। अब हम इसके आगे शुरुआत करते हैं। तो अ, आ, ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ। अब इसके बाद आता है ए से एड़ी। क्या आता है? ए से एड़ी। जैसे ए की आवाज आती है ना, ए ए ए, तो इस ए को क्या बोलते हैं? ए से एड़ी। बनाते कैसे हैं? इधर घुमाया हमने, नीचे पूंछ बना दी और फिर यहाँ कोने से निकाल के इसको यहाँ पहुँचा दिया। और हिंदी वर्णमाला में हमेशा ऊपर एक लाइन। फिर से देखिए, यहाँ से लिया हमने, यहाँ घुमाया और नीचे पूंछ बना दी और इस कोने से लेके इसको हमने यहाँ तक जोड़ दिया। तो ये क्या है? इसे कहते हैं ए। और ए से क्या होती है? एड़ी। ए से एड़ी। एड़ी क्या होती है? ये वाला हिस्सा जो हमारे शरीर का होता है। ए से एड़ी। मेरे साथ बोलिए, ए से एड़ी। अब ए के बाद आता है ऐ। ऐ से ऐनक। ऐनक किसे कहते हैं? वेरी गुड, चश्मे को। ये किसका चश्मा है? गांधी जी का चश्मा। <laughs> किसी का भी हो सकता है वैसे तो। तो ऐ से ऐनक कैसे लिखते हैं ऐ? जैसे आपने ए बनाया था वैसे बना दीजिए, जैसे हमने लाइन खींची थी वो बना दीजिए और ऊपर एक पूंछ बना दीजिए। किसकी पूंछ है ये? <laughs> पता नहीं किसकी है, पर जो आप इमेजिन करना चाहे वो आप सोच लीजिए। तो ये क्या है? ऐ से ऐनक, ऐ से ऐनक। मेरे साथ बोलिए, ऐ से ऐनक। तो आज हमने क्या सीखा? ए से एड़ी। अच्छी नहीं बनी, फिर से बनाते हैं। ए से एरी, ऐ से ऐनक, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक। बहुत अच्छे। अब इसको आप अपनी कॉपी में दस दस बार लिखेंगे। अब अंग्रेजी वर्णमाला में A B C D E F, अब आगे के दो, ये होता है जी, जी फॉर गर्ल। लड़की होती है ना, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं गर्ल। ये है जी फॉर गर्ल, ये G for girl, girl means लड़की। कैसे बनाते हैं जी? देखो, जैसे आपने सी बनाया, सी फॉर कैट बनाया था ना, वैसे। अब इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाइए, एक लेटी लाइन, एक सीधी लाइन, तो ये क्या बन जाता है? जी। फिर से देखिए, जैसे आपने सी बनाया वैसे बना दिया, फिर एक लेटी लाइन, एक सीधी लाइन, ये है G. G for girl, G for girl, G for girl. बहुत अच्छे। और जी के बाद आता है एच। मेरे साथ शुरू से बोलिए, A B C D E F G. G के बाद एच, जी के बाद एच। एच कैसे बनता है? एच से क्या होता है? एच से होता है हेन। हेन माने, हेन माने मुर्गी। और एच से हॉर्स भी हो सकता है। मुर्गी बनाए, चलिए, बनानी आती नहीं है मुझे। मान लीजिए ये हेन है, तो एच फॉर हेन। अब एच बनते बनता कैसे है? एक सीधी लाइन, एक लेटी लाइन बीच में और एक सीधी लाइन। देखिए कितना आसान है। तो ये क्या है? H. H for hen, H for hen. मेरे साथ बोलिए, एच फॉर हेन। तो आज हमने अंग्रेजी वर्णमाला के दो कौन से अक्षर सीखे? G for girl, H for hen. और अंग्रेजी हिंदी वर्णमाला के कौन से सीखे? ए, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक। अब आप अपनी जो भी कॉपी है उसमें इसको दस दस बार लिखेंगे। मज़ा आ रहा है? देखना एक दिन सब कुछ सीख जाएंगे हम। और जो लोग मजाक उड़ाते हैं ना हमारा भाई कि ये कैसे पढ़ेंगे, ये कैसे पढ़ेगी या ये कैसे पढ़ेगा, ये तो पढ़ी लिखी नहीं है या ये तो पढ़ा लिखा नहीं है, इसको तो साइन करना भी नहीं आता, तमाम जो आपको अपमान सहने पड़ते हैं ना, मेरा वादा है आपसे, आप सब कुछ सीख जाएंगे। और जो लोग आज आपका अपमान कर रहे हैं ना, एक दिन वो खुद शर्मसार होंगे। क्योंकि पता है क्या ज़माने की दिक्कत क्या है, लोगों को सिर्फ शिकायत करना आता है, मदद करना किसी को भी नहीं आता है। लोग आपकी मुश्किलों पे, आपकी मुसीबतों को देख के हंसेंगे कि हा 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 कितना नालायक है, पढ़ता लिखता नहीं है, बट उसमें से एक भी जना ऐसा नहीं होगा जो सच में आपकी सहायता करने की कोशिश करेगा। तो उन लोगों को जवाब देने के लिए नहीं, अपने आप को बेहतर बनाने के लिए हमें पढ़ना लिखना है। और मेरा यही सपना है कि भारत का हर एक नागरिक, भारत का क्या पूरे संसार का हर एक नागरिक पढ़ना लिखना जाने, इस चीज़ को समझना जाए जाने। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरा सपना पूरा करने में मदद कर रहे हैं इस वीडियो को शेयर करके, उन लोगों तक पहुंचा के जिनको इनकी ज़रूरत है। बस बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। धन्यवाद।